Hello everyone, myself doctor Maganlal, assistant professor government Bangur college Didwana. आज के इस वीडियो में हम क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अनुप्रयोग के बारे में पढ़ेंगे, application of crystal field theory. हमने पिछले वीडियोस में देखा कि जो संक्रमण तत्वों के द्वारा बनाए जाने वाले संकुल यौगिकों में धातु के डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी है वो क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अनुसार दो भागों में विपाटित हो जाती है। अष्टफलकीय संकुलों में, चतुष्फलकीय संकुलों में ये जो विपाटन है वो टी टू जी और ई जी ऑर्बिटल्स में हो जाता है और इन दोनों भागों के बीच का जो एनर्जी गैप है, इस एनर्जी गैप को हम क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा के नाम से जानते हैं। अष्टफलकीय संकुल के लिए हम इसको डेल्टा ओ के द्वारा लिखते हैं और चतुष्फलकीय संकुलों में हम इसको डेल्टा टी के द्वारा लिखते हैं। तो क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के एप्लीकेशन में हम पहला एप्लीकेशन देख रहे हैं, calculation of CFSE, crystal क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा की गणना। सबसे पहले हम देखेंगे कि ऑक्टाहेड्रल संकुलों में हम क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा का मान कैसे ज्ञात करते हैं। तो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी ज्ञात करने का फॉर्मूला अपने पास है minus zero point four N T two G plus zero point six N E G. यहाँ पर N T two G T two G orbital में पाए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या है और N E G E G orbitals में पाए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या है। अब सबसे पहले हम देखेंगे कि किसी संकुल यौगिक में मेटल के डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार से भरे जाते हैं। यदि फ्री मेटल आयन के डी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो हमें पता है कि पांचों डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी इक्वल होती है। पहले सभी पांचों डी ऑर्बिटल्स में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे और पांच से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जब भरने हैं हमें तो फिर डी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉनों का युग्मन शुरू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पांचों डी ऑर्बिटल की एनर्जी बराबर नहीं है। ऑक्टाहेड्रल संकुलों में शुरू के जो तीन डी ऑर्बिटल हैं उनकी एनर्जी कम है और दो ऑर्बिटल्स हैं उनकी एनर्जी ज़्यादा है। यदि किसी संकुल यौगिक में मेटल के डी ऑर्बिटल में तीन इलेक्ट्रॉन तक प्रेजेंट हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यदि डी वन से डी थ्री तक है, तब तो हमारे पास यहाँ पर कोई कंफ्यूजिंग वाली स्थिति नहीं है कि तीनों के तीनों जो डी ऑर्बिटल्स हैं वो टी टू जी ऑर्बिटल में जाएंगे और टी टू जी ऑर्बिटल में जाएंगे तो इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा। यदि डी ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन है तो T two G one, D orbital में दो इलेक्ट्रॉन है तो टी टू जी टू, और यदि डी ऑर्बिटल में तीन इलेक्ट्रॉन है तो टी टू जी थ्री। लेकिन यदि डी फोर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, डी ऑर्बिटल में चार इलेक्ट्रॉन है, फिर हमें टी टू जी और ई जी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन फिल करने हैं तो हमारे पर हमारे पास दो प्रकार की सिचुएशंस अराइज होंगी।
पहली सिचुएशन क्या है? पहली सिचुएशन ये है कि जब डेल्टा ओ यानी क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान पाई युग्मन ऊर्जा से अधिक हो। कंडीशन वन है अपने पास कि क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान पाई से अधिक हो। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो युग्मन ऊर्जा पाई है वो उस ऊर्जा को हम कह रहे हैं कि किसी एक ही ऑर्बिटल में जब हम दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो उन दोनों इलेक्ट्रॉनों की चक्रण की दिशा एक दूसरे की विपरीत होती है, लेकिन फिर भी उन दोनों इलेक्ट्रॉनों के बीच में कुछ प्रतिकर्षण बल लगता है। उस प्रतिकर्षण बल के कारण जो एनर्जी की आवश्यकता होती है एक ही ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन भरने के लिए, उस एनर्जी को हम पेयरिंग एनर्जी कहते हैं। तो दो एनर्जी होगी, एक तो डी ऑर्बिटल में एक ही डी ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन भरने के लिए पेयरिंग एनर्जी और एक टी टू जी और ई जी ऑर्बिटल के बीच में एनर्जी का जो गैप है क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा डेल्टा ओ। तो यदि डेल्टा ओ का मान पाई से ज़्यादा है तब तो क्या होगा कि जो चौथा इलेक्ट्रॉन है वो टी टू जी ऑर्बिटल में रहेगा, यानी टी टू जी ऑर्बिटल में जो तीन ऑर्बिटल हैं उनमें तीन में तो एक इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, फिर चौथा इलेक्ट्रॉन है वो एक ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन का युग्मन हो जाएगा, क्योंकि युग्मन ऊर्जा के लिए आवश्यक ऊर्जा का मान है वो ई जी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन जाने के लिए आवश्यक ऊर्जा के मान से कम है। तो डेल्टा ओ का मान पाई से यदि ज़्यादा है तो हम कहेंगे कि इलेक्ट्रॉन धातु के डी ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो होगा T two G four. Condition second ये हो सकती है कि डेल्टा ओ का मान पाई से कम है, तब क्या होगा, electron T two G orbital में युग्मित होने के बजाय ई जी ऑर्बिटल में जाएगा और इलेक्ट्रॉन का युग्मन नहीं होगा, तब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा T two G three E G one. अब हमें इस एनर्जी गैप को देखते हैं कि ये एनर्जी में अंतर कैसे अराइज होता है, कि कभी डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से कम या कभी डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से ज़्यादा कैसे हो पाती है। हमने देखा कि जो संकुल यौगिक हैं उनमें क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान अनेक कारकों पर डिपेंड करता है। जैसे हमने कहा कि यदि मेटल आयन में मेटल आयन की ऑक्सीडेशन स्टेट के मान में वृद्धि होती है तो विपाटन ऊर्जा का मान बढ़ जाता है, लिगेंड का आकार छोटा होता है तो विपाटन ऊर्जा का मान बढ़ जाता है, लिगेंड में यदि डोनेटिंग एटम कार्बन है या फिर नाइट्रोजन है तो भी क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान अधिक होता है और उस स्थिति में उस लिगेंड को हम प्रबल लिगेंड कहते हैं। दूसरा हमने एक कारक ये भी देखा था कि जब हम प्रथम संक्रमण सीरीज से दूसरी संक्रमण सीरीज में आते हैं तो क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा के मान में 40 से 50 प्रतिशत की वृद्धि होती है और दूसरी संक्रमण सीरीज से तीसरी संक्रमण सीरीज में आते हैं तो क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा के मान में लगभग 20 से 30 परसेंट की वृद्धि होती है।
तो यहाँ पर दोनों प्रकार की स्थितियाँ दे रखी है। पहला जो डायग्राम यहाँ पर दे रखा है उसमें क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान कम है। हम यहाँ पर देखो इजीली ये देख सकते हैं कि जब क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान कम है, इस डेल्टा ओ की वैल्यू कम है, तो तीन इलेक्ट्रॉन तो इन टी टू जी ऑर्बिटल में भरे ही जाएंगे। चौथे इलेक्ट्रॉन की यदि बात हो तो चौथा इलेक्ट्रॉन फिर इस टी टू जी ऑर्बिटल में भरने के बजाय, यहाँ भरने के बजाय इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, ई जी ऑर्बिटल में जाएगा। कंसेप्ट क्लियर है कि यहाँ पर यदि टी टू जी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा तो युग्मन ऊर्जा की आवश्यकता होगी और उस युग्मन ऊर्जा का मान इस डेल्टा ओ से अधिक है, तो जहाँ पर एनर्जी कम लगेगी इलेक्ट्रॉन वहाँ जाएगा, और इस डेल्टा ओ की वैल्यू कम है इसलिए इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, ई जी ऑर्बिटल में जाएगा। यानी जब डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से कम है तब डी फोर जो संकुल यौगिक हैं उनमें धातु का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो क्या होगा, T two G three E G one. दूसरे प्रकार की स्थिति ये है कि जब डेल्टा ओ की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो, जैसा कि यहाँ पर इस डायग्राम में हम देख रहे हैं, डेल्टा ओ की वैल्यू इसके बजाय बहुत ज़्यादा है, लार्ज डेल्टा ओ वैल्यू, तो इस स्थिति में क्या होगा, जब चौथा इलेक्ट्रॉन जाएगा तो चौथा इलेक्ट्रॉन ई जी ऑर्बिटल में यदि जाएगा तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डेल्टा ओ एनर्जी की आवश्यकता होगी, उच्च ऊर्जा स्तर में इलेक्ट्रॉन जाएगा तो इलेक्ट्रॉन के लिए इतनी ऊर्जा प्राप्त करना पॉसिबल नहीं होगा, इसलिए इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, टी टू जी ऑर्बिटल में रहकर ही इलेक्ट्रॉन का युग्मन शुरू कर देगा और धातु संकुल में जो धातु कक्षकों का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा वो होगा टी टू जी फोर। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि किसी भी धातु आयन के लिए डी ऑर्बिटल्स की युग्मन ऊर्जा तो लगभग कांस्टेंट रहती है, अपरिवर्तित रहती है, लेकिन क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान मेटल आयन पर, संकुल पर, क्रिस्टल की ज्योमेट्री पर आदि कारकों पर निर्भर करता है। तो इन दोनों ऊर्जाओं के कंपैरिजन से हम देख सकते हैं कि हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण होगा या लो स्पिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण होगा। ये जो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स और लो स्पिन कॉम्प्लेक्स हैं, इन टर्म को भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। इस संकुल में बात करें जहाँ पर डेल्टा ओ की वैल्यू कम है, यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, चार, तीन तो टी टू जी में और एक ई जी में। अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉनों की स्पिन अधिक है, तो इस संकुल को हम क्या कहेंगे, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। और दूसरे प्रकार का ये संकुल है जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, दो, स्पिन का मान कम है, तो इस संकुल को हम क्या कहेंगे, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। तो कन, हमें क्या याद रखना है कि यदि डेल्टा ओ की वैल्यू स्मॉल है तो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा, और यदि डेल्टा ओ की वैल्यू ज़्यादा है, लार्ज है, तो बनेगा लो स्पिन कॉम्प्लेक्स।
यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं और उस एग्जाम्पल के द्वारा इस कंसेप्ट को थोड़ा और क्लियर कर रहे हैं, CFSE and pairing energy of some complexes. यहाँ पर हमें ऑक्टाहेड्रल संकुल के दो एग्जाम्पल लेंगे, एक आयरन का संकुल है और दूसरा कॉपर का संकुल है। आयरन का संकुल जिसमें आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट टू प्लस है, टू प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट में आयरन के दो संकुल हैं, एक तो एफ ई एस टू का होल सिक्स और एक एफ ई सी एन का होल सिक्स फोर माइनस। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि धातु में जो धातु आयन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो है D six. F E second की ऑक्सीडेशन स्टेट में आयरन में डी ऑर्बिटल में छः इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट रहते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हुआ D six. Iron plus two oxidation state में है, इसलिए दोनों संकुलों में जो टी टू जी ऑर्बिटल है उनमें इलेक्ट्रॉन का जब युग्मन होगा तो उनमें युग्मन ऊर्जा का मान यहाँ पर pairing energy P centimetre inverse में दे रखा है और इसका मान दोनों संकुलों के लिए इक्वल है, सत्रह हज़ार छः सौ सेंटीमीटर और सत्रह हज़ार छः सौ सेंटीमीटर इनवर्स। चेंज क्या हो रहा है? चेंज हो रहे हैं लिगेंड। यहाँ पर पहले संकुल में एच टू लिगेंड है जिसमें ऑक्सीजन डोनेटिंग एटम है और दूसरे संकुल में सी एन लिगेंड है जिसमें नाइट कार्बन डोनेटिंग एटम है। हम एक इस रूल को ध्यान रखेंगे कि जो संकुलों की प्रबलता का जो क्रम है वो आप सारे संकुलों की प्रबलता का क्रम याद नहीं भी रख पाएँ तो एक सिंपल सा आप रूल याद रखेंगे। सबसे ज़्यादा प्रबल लिगेंड होते हैं जिनमें डोनेटिंग एटम कार्बन होता है, फिर उससे कम प्रबलता वाले होते हैं जिसमें डोनेटिंग एटम नाइट्रोजन होता है, फिर उससे कम प्रबलता वाले लिगेंड होते हैं जिनमें डोनेटिंग एटम ऑक्सीजन होता है, और सबसे कम प्रबलता वाले लिगेंड होते हैं जिनमें डोनेटिंग एटम फ्लोरीन होता है। तो लिगेंड की प्रबलता का क्रम, लिगेंड में जो डोनेटिंग एटम है, इलेक्ट्रॉन पेयर का जो डोनेट करने वाला एटम है, उस एटम के आधार पर हम लिगेंड की प्रबलता का क्रम याद रख सकते हैं। और ये क्रम क्या होगा, सबसे ज़्यादा प्रबलता वाले लिगेंड होंगे कार्बन, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन और फिर हेलोजन्स। तो यहाँ पर आ, हम देख रहे हैं कि जो दूसरा वाला संकुल है एफ ई सी एन का ऑल सिक्स फोर माइनस, उसमें डोनेटिंग एटम कौन सा है, कार्बन है। इसका मतलब सी एन जो लिगेंड होगा वो क्या, कौन सा लिगेंड होगा, प्रबल लिगेंड होगा। और प्रबल लिगेंड की उपस्थिति में जो डेल्टा ओ की वैल्यू है वो ज़्यादा होगी। और यहाँ पर हम देख भी पा रहे हैं डेल्टा ओ की वैल्यू कितनी है, बत्तीस हज़ार आठ सौ पचास सेंटीमीटर इनवर्स। और दूसरा जो संकुल है एफ ई एस टू का होल सिक्स टू प्लस, इसमें H two O electron pair किसके पास है, ऑक्सीजन के पास। ऑक्सीजन जब डोनर एटम है तो लिगेंड कैसा होगा, दुर्बल लिगेंड होगा। और दुर्बल लिगेंड के केस में हम जानते हैं कि डेल्टा ओ की वैल्यू क्या होती है, कम होती है। कितनी है, दस हज़ार चार सौ सेंटीमीटर इनवर्स। तो जब डेल्टा ओ की वैल्यू कम है दस हज़ार चार सौ सेंटीमीटर इनवर्स, तो अब हम ये देख सकते हैं कि किस संकुल में तो डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से ज़्यादा है और किस संकुल में डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से कम है। एस टू वाला जो संकुल है उसमें डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से कम है। पेयरिंग एनर्जी है सत्रह हज़ार छः सौ सेंटीमीटर इनवर्स और डेल्टा ओ की वैल्यू है दस हज़ार चार सौ सेंटीमीटर इनवर्स। हम अपने इस फिगर में देख सकते हैं कि जब डेल्टा ओ की वैल्यू कम है तो किस प्रकार का संकुल बनेगा, ये वाला संकुल बनेगा। इस संकुल को हमने कहा था हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स, जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी, चार होगी। तो किस प्रकार का संकुल इस स्थिति में बनना चाहिए, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनना चाहिए। और जब हम वास्तव में इस संकुल की स्टडी करते हैं, इसकी में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैलकुलेट करते हैं इसकी मैग्नेटिक मोमेंट के द्वारा, तो हम यही पाते हैं कि ये संकुल किस प्रकार का संकुल होता है, हाई स्पिन संकुल होता है। और सी एन वाले केस में यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डेल्टा ओ की वैल्यू क्या है, ज़्यादा है। इस प्रकार की ये, ये वाली स्थिति है। दूसरा वाला जो डायग्राम हमने देखा था ये वाली स्थिति है। तो डेल्टा ओ की वैल्यू ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉनों का क्या होगा, युग्मन होगा। जो छह के जो छह इलेक्ट्रॉन है वो किसमें रहेंगे, टी टू जी ऑर्बिटल में रहेंगे। और जब electron T two G orbital में रहेंगे तो किस प्रकार का कॉम्प्लेक्स बनेगा, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स। ये लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा। और जब वास्तव में हम इस कॉम्प्लेक्स की स्टडी करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि ये संकुल कैसा होता है, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स ही होता है। तो आयरन के दो ऑक्टाहेड्रल संकुलों में हमें लिगेंड की प्रबलता के आधार पर इनकी क्रिस्टल फील्ड स्टेबलाइजेशन एनर्जी हमने कैलकुलेट की और crystal field stabilization energy CFSE की वैल्यू के आधार पर हमने देखा कि लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा या हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा। ये एक बहुत बड़ी कमी थी संयोजकता बंध सिद्धांत की, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की, कि इस यूनिट के स्टार्टिंग में हमने ये देखा था कि जो संकुल यौगिक हैं वो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएगा या हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनाएगा, इस बात का अध्ययन हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की सहायता से नहीं कर सकते। लेकिन हमने कहा कि इस बात की स्टडी हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के आधार पर हम इजीली कर सकते हैं। इसको हम इजीली ये बता सकते हैं कि ये लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा या हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा। और यहाँ पर देखो हमने कितना आराम से, कितना इजीली हमने इस बात का पता लगा लिया है कि जब iron weak ligand S two के साथ जुड़ा हुआ है तो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण हो रहा है क्योंकि डेल्टा ओ की वैल्यू कम है। और जब iron strong ligand C N के साथ जुड़ा हुआ है तो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण हो रहा है क्योंकि यहाँ पर डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से कम है।
एक और एग्जाम्पल हमने यहाँ पर ले रखा है, वो है कॉपर के दो संकुल हमने यहाँ पर ले रखे हैं। कॉपर के संकुल में हम देख रहे हैं कि कॉपर का एक संकुल तो है एफ माइनस और एक संकुल है एन एच थ्री। आप यहाँ पर पता लगा सकते हो कि कौन सा लिगेंड वीक लिगेंड है और कौन सा लिगेंड प्रबल लिगेंड है। लिगेंडों की प्रबलता का क्रम इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग एटम के आधार पर आपको याद रखना है। सबसे ज़्यादा प्रबलता वाला कार्बन, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन और फिर हेलोजन। नाइट्रोजन दूसरे नंबर पे आता है, हेलोजन लास्ट में आता है। तो प्रबलता के क्रम में अमोनिया है वो प्रबल लिगेंड होगा और जो फ्लोराइड है वो दुर्बल लिगेंड होगा। तो C U third F six three minus, यहाँ पर कॉपर है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो कॉपर में डी ऑर्बिटल में सात इलेक्ट्रॉन होंगे और इनमें जो टी टू जी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों की जो पेयरिंग एनर्जी का मान है, दोनों ही प्रकार के कॉपर वाले संकुल हैं उनमें पेयरिंग एनर्जी कांस्टेंट है, कितनी है, इक्कीस हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स। चेंज क्या हो रहा है, लिगेंड चेंज हो रहे हैं। एक में फ्लोरीन लिगेंड है दुर्बल लिगेंड, दूसरे में अमोनिया लिगेंड है प्रबल लिगेंड। दुर्बल लिगेंड के केस में तो डेल्टा ओ की वैल्यू कम होगी तेरह हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स, और प्रबल लिगेंड के केस में डेल्टा ओ की वैल्यू अधिक होगी तेईस हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो फ्लोराइड वाला जो संकुल है उसमें डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से कम है, इक्कीस हज़ार है पेयरिंग एनर्जी और डेल्टा ओ है तेरह हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स। तो क्या होगा, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण होगा। तो हमने कहा कि प्रेडिक्टेड जो कॉम्प्लेक्स है वो कौन सा है, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स, और वास्तव में हम इसकी स्टडी करते हैं तो ये कॉम्प्लेक्स हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स ही होता है। दूसरे अमोनिया वाला संकुल, इसके लिए डेल्टा ओ की वैल्यू पेयरिंग एनर्जी से अधिक है, तेईस हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स है डेल्टा ओ की वैल्यू और पेयरिंग एनर्जी की वैल्यू है इक्कीस हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स। तो यहाँ पर हम इजीली देख पा रहे हैं कि जो डेल्टा ओ की वैल्यू अधिक है तो किस प्रकार का संकुल बनेगा। इस प्रकार ये वाली सेकंड वाली स्थिति अराइज होगी और इसमें ये वाली स्थिति, इसमें डेल्टा ओ की वैल्यू कम है तो इलेक्ट्रॉन कहाँ पर रहेंगे, टी टू जी ऑर्बिटल्स में रहेंगे। जो सात इलेक्ट्रॉन जो हम भर रहे हैं वो सात इलेक्ट्रॉन कैसे भरेंगे, छः तो टी टू जी ऑर्बिटल में भरेंगे और एक इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, ई जी ऑर्बिटल में जाएगा। तो छः तो टी टू जी ऑर्बिटल में, ये छहों के छहों युग्मित इलेक्ट्रॉन है, एक ई जी ऑर्बिटल में जाएगा जो कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होगा। तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हुई, एक हुई। तो कौन सा संकुल बनेगा, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा। और जब फ्लोराइड के केस में हम देखें तो फ्लोराइड के केस में हम देखेंगे कि सात इलेक्ट्रॉन हम किस प्रकार से भर सकते हैं कि पहले यहाँ पर हम कितने इलेक्ट्रॉन भरेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन भरेंगे, यहाँ पर कितने भरेंगे, दो इलेक्ट्रॉन, पाँच हो गए, और फिर यहाँ पर कितने और इलेक्ट्रॉन भरेंगे, दो इलेक्ट्रॉन और भरेंगे। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आ गया, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आ गया, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन आ गए। तो नीचे वाले में दो दो चार एक पाँच और ऊपर वाले में दो, टोटल सात इलेक्ट्रॉन हो गए। तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कितने बच गए? टी टू जी में एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बच गया ये वाला, और ई जी में ये दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बच गए। तो टोटल अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? तीन। और यहाँ पर हमने देखा था कि टोटल अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी थी? एक। तो टोटल अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या फ्लोराइड वाले केस में अधिक है, तो फ्लोराइड वाले केस में तो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बन रहा है और अमोनिया वाले केस में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कम है, तो अमोनिया वाले संकुल में लो स्पिन कॉम्प्लेक्स का निर्माण हो रहा है। तो ये क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत का एक बहुत बड़ा अनुप्रयोग है, जिसके आधार पर हम क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा का मान कैलकुलेट कर सकते हैं। और क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन ऊर्जा और धातु के डी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉनों को भरने के लिए जो पेयरिंग एनर्जी है, उन दोनों को कंपेयर करके हम इस बात का पता लगा सकते हैं कि संकुल यौगिक में जो डी ऑर्बिटल्स हैं उनमें टी टू जी और ई जी ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार से भरे जाएंगे, लो स्पिन संकुल का निर्माण होगा या हाई स्पिन संकुल का निर्माण होगा। तो आज की वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे। Thank you.